हेलो फ्रेंज रादे रादे चलिए आपको आज हम बहुत ही प्यारी शी गोपाल जी के लिए ड्रेस बनाना बताएंगे जिसके लिए मैंने यहाँ पर पतली वाली 10 नंबर्स लाई ली हुई है और यहाँ पर पिंग कलर की मैंने वूल ली हुई है इसी से मैं आपको बहुत ही प्यारी सी और बहुत ही सुन्दर सी इजी सी गोपाल जी के लिए ड्रेस बनाना बताएंगे जो बनाने में बिल्कुल इजी है तो यहाँ पर हमने एक ही कलर से ड्रेस को बनाना है काफी कमेंट आ रहें गोपाल जी की ड्रेस के लिए तो उलन आज आपको ड्रेस बताएंगे गोपाल जी के लिए और जो ड्रेस आपको बताने जा रहे हैं वो हम 3 नमबर लड़ो गोपाल जी के लिए बता रहे हैं 3 से 4 नमबर को वो आराम से आजाएगी तो आपको जो ड्रेस बताने जारे हैं बिल्कुल सिंपल तरीके से और एजी तरीके से आपको 3 नमबर गोपाल जी के लिए ड्रेस बताएंगे वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज जरूर लाइक करें और शेयर करें और कमेंट करके भी जरूर बताएं ये प्यारी सी गोपाल जी की ड्रेस आपको कैसी लगी तो चलिए शुरू करते हैं बनाना तो सबसे पहले हम फंदा डालेंगे और यहाँ पे हम फंदे इड्रेस आपको बता रहे हैं तो यहाँ पे 18 फंदे डालेके कम्प्लीट कर लेते हैं सबसे पहले तो देखे फ्रेंज मैंने यहाँ पे अपना 18 फंदा डाल लिया है और 18 फंदे से आपको हम बता रहे हैं और यहाँ पे सबसे पहले हम गोपाल जी के लिए घेरा बनाएंगे तो देखे फर्स्ट रो से ही आपको यहाँ पे हम बता रहे हैं दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा 14 15 16 17 18 तो देखे यहाँ पर मैंने 15 फंदे बुन लिये हैं और यहाँ पर मैंने 3 फंदा अपना बिगर बुना यहाँ पर 3 फंदा छोड़ दिया है यह देखे और यहीं से अपना वापिस हो जाएंगे और यहाँ पर हम दोनों साइड से इसको उल्टा उल्टा बनाते भी कंप्लेट करेंगे और कुछ नहीं करना है और जो ड्रेस आपको बताने जा रहे बहुत ही सिम्पल सी और इसी सी ड्रेस है आसानी से आप सलयों की हेल्प से बना सकते हैं जिने उल्टा सीदा बनाना आता है वो भी इसी तरीके से इसको बना सकते हैं और आप तीन नंबर में आराम से ड्रेस आ जाएगी और चार को भी आप इसे पहना सकते हैं तो देखें यहाँ पे हम तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा और ये बारा प्लास्ट के फिर से मैंने तीन फंदा छोड़ दिया है, यहीं से वापिस हो जाएंगे तीन, तीन फंदे का, तीन, तीन फंदे छोड़ते हुए हम इसको मनाएंगे यह रेखिए काफि कमेंट आ रहे हैं कि गोपल जी की उलन ड्रेस बताएं तो आज हमने आपको उलन ड्रेस आपको बता रहे हैं यह देखिए, दो, चार, छे, पाँच, छे, साथ, आठ और ये नव तीन फंदे फिर से छोड़ दिये, यहीं से वापिस हो जाएंगे हमने यहां पर पेंग कलर लिया है, कलर कॉमनिशन आप अपने हिसाब से ले सकते हैं जो भी आपको पसंद है, जो भी आपके गोपाल जी को पसंद है, वो आप अपनी पसंद का बना सकते हैं तो देखिए, दो, तेन, चार, पाँच, छे, लाष्ट के तीन फंदा फिर से छोड़ा है, तीन तीन करके मैंने यहां पर सारे फंदे छोड़ लिये हैं यह देखिए, अब छे फंदा है, अब तीन फंदे फिर से छोड़ेंगे, और तीनों को बनाएंगे यहां पर मैं एक साइड से इसको इस साइड से बुन रही हो, और यहां पर सीधी साइड से हम इस तरह से उतार रहे हैं तो यहाँ पर 3 फंदा यह देखिए 3-3 करके मैंने सबी फंदे यहाँ पर छोड़ लिया है और यहीं से पलड़ जाएंगे अब 3-3 फंदे छोड़ने के बाद हम पूरी शलाई को बनाएंगे तो यहाँ पर जैसे की हमारी एक पत्ती बनके मेरी कम्प्लिट हो चुकी है इस तरह से ही मैंने इसका पूरा घेरा बना के कम्प्लिट करना है यह देखिए सभी को बना लिये हैं और यह यहाँ पर उल्टी शलाई को भी पूरा बना लेते हैं तो देखिए मैंने यहाँ पर उल्टी शलाई को बनाना है सभी फन्दे छोड़ने के बाद बना लिये हैं अब यह उल्टी शलाई को भी बना रहे हैं यह देखिए इस तरह से तो एक पत्ती पिर से यहाँ पर बनके यह कम्प्लिट हो चुकी है अब फिर से हम तीन तीन फंदे छोड़ते हुए यहाँ पर complete करेंगे यह देखी ऐसे अब तीन तीन फंदा मैं फिर से छोड़ूंगे अपना तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोड़ा पंदरा तीन फंदे छोड़ दिये हैं फिर से अब ऐसे ही मैं इसको बनाते हुए इसका गेरा पूरा कर लेती हूँ और उसके बाद आपको फिर दिखाती हूँ तो चलिए मैं इसका गेरा पूरा करके complete करती हूँ दोनों साइड से आपने उल्टा-उल्टा ही बनाते हुए जाना है हर पत्ती ऐसे ही गोल-गोल अपना बनाते हुए कंप्लीट करना है इसको तो देखी फ्रेंज मैंने इसका यहाँ पे गेरा बना के कंप्लीट कर लिया है यह देखी इस तरह से यह देखी अपना ऐसे गेरा इसको बना के हमने यहाँ पे complete कर लिया है अब हम क्या करेंगे यहाँ पे सबी फंदों को अपना बंद करेंगे तो देखी बहुती प्यारा सा दोनों साइट से एकदम इसको उल्टा उल्टा हमने बना के complete कर लिया है अब यहां पर हम क्या करेंगे सबी फंदों को अपना बंद कर लेंगे घेरा बनाने के बाद बंद कर रहे हैं एक दूसरे यह देखिए दो फंदे घड़ चुके हैं वापिस सलाई में डाला यह देखिए इस तरह से उसी सलाई में दो का एक करते हुए सबी फंदों को बंद क यह मैंने आपको बहुती सिंपल सी ड्रेस बता रही हूं जो बनाने में बिल्कुल ईजी है और भी मैंने काफी डिजाइनर ड्रेस अपने चैनल में डाली हुई है आप मेरे चैनल में जाकर देख सकते हैं यह दिखिए सबी फंदे यह देखिए इस तरह से बन कर लिए है यह देखिए इस तरीके से और इस साइड भी हमारा ऐसे ही यह देखिए बन चुका है अब यह देखिए यहाँ पर हम अपनी नौट लगा देंगे और यहाँ पर यह देखिए इस तरह से बहुत ही प्यारा सा घेरा बन के कम्प्लेट हो चुका है यह मैं आपको बहुत ही सिंपल सी ड्रेस बता रही हूँ विल्कुल इजी सी इस तरह से आपने घेरा बना के कम्प्लेट करना है काफी अच्छी लगती हैं बड़े बड़े गेरे की ड्रेस तो देखिए हम अब इसमें चोली बनाएंगे वो कैसे हमने बनानी है वो आपको मैं बताती हूँ तो देखिए अब हम इसमें चोली अपनी कैसे बनाएंगे ये रिखिए एकदम से ये अच्छे से हमारा घेरा यहाँ पर पूरा हो चुका है ये रिखिए अब हमने चोली कैसे बनानी है यहाँ से हमने ये रिखिए इस तरह से आप सलाईयां गिल ले ये रिखिए हल लाइन को आप गिलने इस तरह से एक, दो, तीन, चार, पांच, छे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे अब यहाँ पर यह देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे तो यह देखिए यहाँ पर हम दोनों साइट अपना एक, दो, तीन, चार, पांच पांच इधर छोड़के एक, दो, तीन, चार, पांच और ये देखिए बीच से हम फंदे अपना उठाएंगे तो यहाँ पर देखिए कितनी फंदे हमारे बनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ नौ फंदे हमारे बन जाएंगे तो देखिए यहाँ से हम फंदे अपना उठाएंगे ये देखिए इस तरह से एक, दो, तीन, चार, पांच, ये देखिए ऐसे पहुत ही सिंपल सी ड्रैसिस बता रहे हैं गाईज आपको ये देखिए ऐसे इस तरीके से और पांच लाइन हम इधर छोड़ देंगे जैसे मैंने यहाँ पर छोड़ी हुई है ये वाली इस साइड और बीच में अपना नौ फंदा उठाके कम्प्रीट करेंगे ये देखिए दो पांच हो चुके हैं छे साथ एक दो तीन चार पांच और ये नौ और एक दसमा भी फंदा हम उठा लेते हैं ये देखिए यहाँ पर भी हमने एक दो तीन चार पांच और इस साइड भी मैंने पांच दारिया अपनी छोड़ दी हैं ये देखिए एक दो तीन चार पांच और यहाँ पर ये देखिए फंदे एक दो तीन चार पांच छे साथ आत नो दस दस फंदे मैंने उठा लिये हैं अब ये देखिए दस फंदे उठाने के बाद हम यहाँ से बुनना सुरू करेंगे इस तरह से बहुत ही सिंपल सी बता रही हूं गाइज ड्रैस बनने के बाद यह बहुत ही खुबसूरत लगेगी पांच सलाईयां इधर छोड़ दी हैं और पांच सलाईयां इधर छोड़ी हैं बाकी हमने यहाँ पर अब यह देखिए दोनों शायट से हमने फंदे को ऐसे उतारना है और धाग अपनी तरफ गुमा लेना है अब यह देखिए ऐसे हम इसको यहाँ पर बनाएंगे दो सलाईयां मैं ऐसे ही बना लेती हूँ उसके बाद आपको फिर शे दिखाती हूँ तो दोनों शायट हमारी किनारी आनी चाहिए यह देखिए इस सायट से मैंने बुन लिया है और इधर हम इसको ऐसे करेंगे और यहाँ पर ऐसे बना लेंगे पहुत सिंपल और बनाने में यह बिल्कुल आसान है और बनने के बाद यह बहुत ही खुबसूरत लगती है तो देखिए एक सलाई हो चुकी है यानि कि दौनों तरब की दो सलाईयां यहाँ पर मैंने बना ली है तो यहां पर दोनों साइट की चार सलाईयां मैंने कर ली है यह चार सलाईयां हो चुकी है इसके बाद हम यहां पर दो फंदापना दोनों साइट से उल्टा उल्टा कर लेंगे यह देखिए उसके बाद हमने सीधी सीधी बनानी हैं सलाईया तो ये हम तीशरी सलाई को बना रहे हैं दोनों साइड दो दो फंदे उल्टे करेंगे ये दिखिए ऐसे तो आईए मैं बनाती हूँ इसको अब चोथी सलाई को हम बनाएंगे यानि कि दोनों तरब की छे सलाईया हो चुकी है ये ये देखिए दो उल्टी और एक सीधी आईए मैं इसको करती हूँ थोड़ा लंबा तो देखिए फ्रेंज मैंने यहाँ पर अपनी छे सलाईया बना ली है ये देखिए एक दो तीन चार पांच छे यानि कि दोनों तरब की मैंने अपनी टोटल बारे सलाईया अपनी बना ली है इसके बाद हम क्या करेंगे यहाँ पर यह देखिए बहुत ही सिंपल शी ड्रेस आपको बता रहें गाईज यह देखिए दो और यह तीन इसको हम मुल्टा कर लेंगे तीन फंदे बना लिए इसके बाद हम अपना फंदा यहाँ से यह देखिए बीच में घटाएंगे यह देखिए एक दो और यह तीन और यह चार फंदे मैंने घटा दिये हैं जिसमें हम तीन फंदा इधर भी रखेंगे अपना यह देखिए तो यहाँ पर सिंपल सी चोली आपको हम यह बता रहे हैं यह देखिए इस तरह ऐसे, तो अब हम क्या करेंगे यहां पर, सबसे पहले हम अपना इन तीन फंदों को ही, ऐसे ही बनाते हुए कंप्लेट करेंगे, ये देखे उल्टा-उल्टा, और लास्ट के, दूसरी साइट के हम फंदे बनाएंगे, ऐसे ही ये देखिए उसके आगे आपको फिर दिखाएंगे एक साइड से हम तीन फंदों को बना रहे हैं यह देखिए बहुत ही सिंपल सी यह रिजी सी चोली आपको यह बता रहे हैं हम तो चलिए बना लेती हूँ मैं इनको बुन लेती हूँ थोड़ा लंबा कर लेती हूँ बनाते हुए तो देखिए फ्रेंस मैंने एक तरप की पट्टी अपनी बना ली है और इसमें आपको हम बताएंगे तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, न यहां से हम बंद करेंगे यह देखिए इस तरह से बंद कर दिये हैं दाके को कट करेंगे और इसी से हम निकालेंगे यह देखिए और इस दागे को यहां पर हम पूरा अपना कट कर देंगे अच्छे से नौट और लगा लेंगे एक बार इस तरह से यह देखिए तो कुछ इस तरीके सी हमारी यह आ जाएगी और यहां पर हम इस तरह से पहनाने के बाद यहां पर कोई भी चिट-चिट बटन लगा देंगे यह देखिए ऐसे और दूसरी साइड से भी बना लेते हैं उसके बाद आपको फिर दिखाते हैं कैसे हमने गोपाल ज है यह देखी है और पहनाने की बाद यह किस तरह से हमारी ड्रेस आएगी यहां पर आपकोई भी कलर का वो सारी बटम बगएरा लगा सकते हैं अगर ऐसे ही यूज करना चाथे अगर आप इसे कोई चोली से उपर से भी पहनाना चाते हैं तो वह भी आप कर सकते हैं और बटन या है आप बटम वगएरा जो भी आप लगाना चाहते हैं एक यहां पर और यहां पर लगा देंगे और यह पहनाने के बाद इस तरह बहुत ही आसा और यह कोई भी ड्रैस के उपर से और उपर से इस तरह से इसके करके यह कैसे और बहुत ही प्यारा सा लुक इसका आएगा जैसी कि आपने वाइट कलर की चोली बना ली और उपर से यह ऐसे डाल सकते हैं और सिंपल भी अभी के लिए जैसे कि यह अभी के लिए ऐसे भी बहुती कमफरेबल रहेगी यह तरह से यहां पर हम दोनों चिचिट बटन लगा देंगे और चोली एकदम आराम से यह आ जाएगी अभी हमारे गोपाल जी बैटे हुई है मैं अभी इसको आपको पहना करके भी दिखा देती यह देखे इस तरह से यह देखे तो चलिए अगर आपको आज का वीडियो यह अच्छा लगे तो प्लीस इसे जरूर लाइक करें शियर करें और कमेंट करके जरूर बताएं यह प्य जरूर लाइक